आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि तीन कट का elbow miter कैसे बनाते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट सीखेंगे कि तीन कट का जब भी आपको कितना भी डया का पाइप हो, जब भी आपको miter बनाने को मिलता है, वन कट, दो कट, तीन कट, किसी भी डिग्री में अगर आपको बनाना है तो डिग्री में भी आप बना सकते हैं। बट आज के इस वीडियो में हम लोग फर्स्ट टाइम जब आप बनाते हैं तो आपको क्या-क्या प्रोसीजर फॉलो करना चाहिए, क्या-क्या आपको ध्यान में रखना है, आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट सीखेंगे कि जब भी आपको miter elbow miter मिलता है बनाने के लिए तो आप कैसे बना सकते हैं। तो सबसे पहले जब भी आपको पाइप मिलता है तो पाइप का ओडी आपको मालूम करना चाहिए कि हमारा कितना पाइप का ओडी है। तो आप ओडी मालूम कर लेते हैं, बट आप क्या करते हैं कि आप पाइप का डायरेक्ट सीएफ नाप लेते हैं। तो सीएफ नापने से बेस्ट रहेगा आपको कि पाइप का ओडी जानकारी कीजिए कि हमारा पाइप का ओडी कितना है। तो अभी मैं आपको डिटेल में फर्स्ट टाइम जब आप बनाते हैं तो आज के इस वीडियो में आपको थोड़ा भी डाउट करने का जरूरत नहीं है। जो भी आपको तरीका मैं बताऊंगा उसी तरीके से आप दो कट में बनाना है या तीन कट में बनाना है या चार कट में बनाना है, जितना कट में चाहते हैं बनाने के लिए। ये तो ये छः इंच का लाइन है तो इसका ओडी कितना है, 168 है, यानी एक सौ अड़सठ एम एम इसका ओडी है। तो जब भी आप बनाए तो पहले आपको ओडी मालूम करना है कि हमारा ओडी आपको परफेक्ट मालूम हो जाता है तो आप C F O D into three point one two four से गुणा करते हैं तो आपका सी एफ निकल के जैसे आपको ये सिक्स इंच का पाइप सी एफ हो जाएगा, पाँच सौ सत्ताईस पॉइंट पचासी एम एम आपका ये सी एफ हो गया। और सी एफ ला आपको ये डिसाइड करना है कि आपको कितना सेंटर लाइन में बनाना है। तो क्या है कि अभी हम लोग फर्स्ट टाइम बना रहे हैं तो फर्स्ट टाइम सबसे पहले चार सेंटर लाइन में हम लोग सीखेंगे बनाने के लिए कि चार सेंटर लाइन में सेंटर लाइन में सीखेंगे। तो आपको सी एफ ला भाग दे देना है जितना सेंटर लाइन में बनाते हैं। तो चार सेंटर लाइन में बना रहे हैं तो सी एफ भगे चार, तो ये चार देते हैं, क्यों देते हैं, ताकि हमारा ये पाइप का ये दूरी निकल के आ गया। तो सबसे पहले आपको क्या करना है ये आप देखिए। सबसे पहले जब भी आपको मिलता है तो एक का टॉप लाइन मारना पड़ता है। तो एक आप ऐसे स्पीड लेवल रख के ऐसे ये लेवल मिला के ऐसे आप टॉप मार देंगे, ऐसे ओडी का हाफ 160 का हाफ आप लेके मारते हैं तो आपका ये एक का दो जगह ऐसे रख के आप टॉप लाइन मार लीजिए। और सेम मारने के बाद आपको क्या करना है, एक सौ बत्तीस बत्तीस एम एम आपको ये मार्किंग कर लेना है। आप देख सकते हैं ये आपको भी मार्किंग कर लेना है। सेम इधर भी मार्किंग करेंगे, इधर ऐसे चार आपको ये जैसे ये वन टू थ्री ये फोर, तो ऐसे आपको चार सेंटर लाइन मार लेना है और एक पे टॉप लिख देना है, एक बॉटम लिख देना है। जैसे मैं ये टॉप लिख दिया हूँ ऐसे ही आपको बॉटम भी लिख देना है। आपको थोड़ा भी डाउट करने का ज़रूरत नहीं है, जो भी इंफॉर्मेशन मिलेगा आपको सही मिलेगा। और देखिए आगे आपका इसका जो जो फार्मूला है इसी फार्मूले से आप बनाते हैं तो बहुत ही जाते हैं। अगर आप इंटरव्यू में भी जाते हैं तो आपको इंटरव्यू में भी पूछ सकता है कि ये elbow miter का फार्मूला क्या है, कैसे तो ये फार्मूला आप बता सकते हैं। तो ये फार्मूला क्या है, अभी आप फार्मूला आप ध्यान से देखिए, सी एफ इंटू डिग्री यानी पाइप का सी एफ इंटू डिग्री, आपको कौन सा डिग्री में बनाना है ये आपको डिसाइड करना है। 90 डिग्री में आज हम लोग सीखेंगे बनाने के लिए। तो सी एफ हो गया, पाइप का सी एफ कितना है इंटू डिग्री हो गया, भगे 360, ये 360 into two into number of cut, यानी आपको कितना कट में बनाना है, दो कट में बनाना है या तीन कट में या चार कट में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग तीन कट में सीखेंगे बनाने के लिए कि कैसे तीन कट में बनता है। देखिए ये सी एफ हो गया 528 एम एम आपका ये सी एफ हो गया इंटू डिग्री, ये 90 डिग्री में बना रहे हैं तो ये, ये आप सी एफ इंटू डिग्री आपको ये बराबर करते हैं तो ये आपका सैंतालीस पाँच बीस आपका ये निकल के आ गया। ये आपको 360 इंटू टू इंटू थ्री, ये थ्री क्या है तो आपका ये तीन कट में बना रहे हैं तो ये थ्री नंबर ऑफ कट ये दे रहा है, तो ये नंबर ऑफ तीन कट आपका तो इक्कीस साठ आपका ये निकल के आ गया। अब भाग देते, भाग दे देते हैं सैंतालीस पाँच बीस में, अब भाग दे देते हैं इक्कीस साठ से, तो, तो आपको बाईस एम एम कट बैक निकल के आ जाता है। आपको ट्वेंटी टू, आपका twenty two M M cut back निकल के आ जाता है। तो आपको देखिए ये कट बैक हो गया। मैं आपको मार्किंग करके दिखाऊंगा कैसे मार्किंग होता है। मेन आपका मार्किंग है, मार्किंग अगर आप समझ जाते हैं पूरा डिटेल में तो आपको कभी परेशानी नहीं होगा। तो ये 22 एम एम आपका ये कटबैक निकल के आ गया। तो ये देखिए elbow थ्री टाइप का होता है, ये आपको माइंड में रहना चाहिए। स्टैंडर्ड रेडियस, एक शॉर्ट रेडियस, एक लॉन्ग रेडियस। तो ज़्यादातर हम लोग यूज करते हैं जो होता है स्टैंडर्ड रेडियस। आपको ज़्यादातर काम करने को फील्ड में या कहीं भी अगर miter बनाने को आपको मिलता है तो ज़्यादा स्टैंडर्ड रेडियस मिलता है। तो स्टैंडर्ड रेडियस आपका छः होता है और शॉर्ट रेडियस का चार होता है, लॉन्ग रेडियस का आठ होता है। तो आप जौन सा रेडियस में बनाते हैं वो रेडियस में आपको छः से ये कटबैक 22 एम एम आया, ये कटबैक निकल के आपका 22 एम एम आया। तो ये छः इंटू बाईस आप कर देते हैं तो आपका एक सौ एक सौ बत्तीस एम एम आपका निकल के आ जाता है। और एक सौ बत्तीस में आपको ये देखिए ये आपका मेडल पीस निकल के आ गया एक सौ बत्तीस एम एम। तो आपका ये मेडल पीस में अभी आपको कैसे मेडल पीस मार्किंग होता है, कैसे साइड पीस मार्किंग होता है, कैसे कटबैक मार्किंग होता है, ये आपको मैं तीनों डिटेल में मार्किंग करके आपको कटिंग करके आप चाहेंगे तो फिटिंग भी कर सकते हैं, एकदम आपका एक एम एम का डिफरेंस भी नहीं आएगा। तो ये आपका एक सौ बत्तीस एम एम आपका मेडल पीस आ गया। तो मेडल पीस में अगर आप टू से भाग दे देते हैं तो आपका ये साइड पीस, इसमें अभी मैं मार्क करूंगा साइड पीस, तो आपका साइड पीस आ जाएगा। तो साइड पीस आपका सिक्स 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 एम एम आपका भाग दिए तो आपका छाछठ एम एम आपका ये साइड पीस हो गया। तो अभी मैं आपको मार्किंग करके दिखाता हूँ कि अभी ये कैसे मार्किंग होता है, उसके बाद मैं आपको आगे बताऊंगा कैसे क्या करना है, डिटेल में आपको समझाऊंगा। तो साइड पीस हमारा कितना निकल के आया था, सिक्सटी सिक्स एम एम यानी छियासठ एम एम आपका साइड पीस आया था। तो आपका जो फेस बराबर है उधर से आपको मार्किंग कर लेना है। ये छियासठ एम एम आपका ये एक मार्किंग हो गया, ठीक है। और छियासठ एम एम ये मार्किंग करने के बाद आपका ये साइड मेडल पीस कितना आया था निकल के, मेडल पीस आपका निकल के आया था एक सौ बत्तीस एम एम। तो आपको मेडल पीस एक सौ बत्तीस एम एम आपको यहाँ मार देना है, एक सौ बत्तीस एम एम ये हो गया। सेम एक और आपको एक सौ बत्तीस एम एम तीन कट में बना रहे हैं तो आपको तीन मार्किंग आएगा। एक सौ बत्तीस एम एम ये हो गया आपका, एक सौ बत्तीस एम एम ये हो गया, छियासठ एम एम आपका ये हो गया, छियासठ एम एम आपका ये हो गया, ठीक है। तो देखिए ये, ये आपका साइड पीस हो गया, ये आपका मेडल पीस हो गया, ये भी आपका मेडल पीस हो गया। सेम ऐसे ही आपको बॉटम में भी मार्किंग कर लेंगे ताकि थोड़ा मार्किंग करने में, और इसको मारने के बाद आपको सेम इसको छियासठ एम एम ये हो गया आपका, एक सौ बत्तीस एम एम आपका ये हो गया, एक सौ बत्तीस एम एम आपका ये हो गया, एक सौ बत्तीस एम एम छियासठ एम एम आपका ये हो गया। इसलिए मैं ये थोड़ा छोटा पीस अपना साइज के कटिंग कर लिया हूँ। आप लोग जॉब पे आपको बड़ा पीस मिलेगा तो आप एक साइड से मार्किंग कर सकते हैं, या फेस बराबर नहीं है तो कुछ दूरी पे लेके आपको राउंड पट्टी मार के और उसको आपको मार्किंग ऐसे ही आपको करना है। मैं थोड़ा ये साइड में बता रहा हूँ तो इसीलिए इसको मैं कटिंग ऑलरेडी जितना का पीस लगेगा वो मैं ऑलरेडी। अभी इसको क्या करेंगे हम लोग, राउंड मारेंगे, इस पे ये राउंड पट्टी मारेंगे। तो सेम आपको ऐसे ही अगर आप चारों सेंटर लाइन में चाहते हैं मारने के लिए तो चारों सेंटर लाइन में ये सिक्स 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 एम एम आप तो मार्किंग करने के बाद आपको राउंड पट्टी से, राउंड पट्टी है आपके पास तो राउंड पट्टी से आप मार सकते हैं। आपका कटबैक कितना निकल के आया था, कटबैक 22 mm निकल के आया था। तो अभी मैं आपको मार्किंग करके बताऊंगा कि कैसे पाइप में मार्किंग करते हैं ताकि हमारा जो भी कटिंग आएगा परफेक्ट हमारा 90 डिग्री में फिटिंग भी करेंगे तो आपको थोड़ा भी ग्राइंडिंग मारने का जरूरत नहीं पड़ेगा। और मैं ये आपका 22 mm, अभी ये आपका साइड पीस हो गया, जो आपका ये साइड पीस हो गया छियासठ एम एम, ये आपका मेडल पीस हो गया, ये आपका साइड पीस हो गया, ये आपका साइड पीस हो गया, ये आपका मेडल पीस हो गया, ये भी आपका मेडल पीस हो गया, ये आपका साइड पीस हो गया। ऐसे आप मार्क कर सकते हैं ताकि थोड़ा डाउट जो भी रहेगा आपका वो क्लियर हो जाएगा। ये आपका टॉप लाइन हो गया। सेम ऐसे ही आपको ये सब शॉर्ट में आप मार्किंग कर सकते हैं ऐसे। और ये आपका साइड पीस, ये मिडल पीस, ये भी मिडल पीस, ये साइड पीस। अब ये मारने के बाद आपको 22 mm कट बैक आया था निकल के, तो 22 mm आपको कैसे मार्किंग करना है मैं अभी आपको डिटेल में देखिए ये टॉप लाइन है तो आपको 22 mm आपको ये मार्किंग से, ये राउंड लाइन है, ये राउंड है, पूरा ऑल राउंड है, मैं अभी मार्क किया, ये पूरा राउंड ऐसे आपको मार्किंग कर लेना है और मार्क से आपको मार्किंग कर लेना है। और ये 22 mm आपका कटबैक निकल के आया था, तो 22 mm पहले सबसे पहले ये वाला लाइन से आपको इधर मार्क करना है, ठीक है। ये वाला लाइन से इधर 22 mm आपको मार्क करना है। मैं अभी 22 mm मार्किंग कर लेता हूँ। ये 22 mm आपको अगर परफेक्ट आप मार्किंग करते हैं तो आपका एक एम एम का डिफरेंस, ये 22 mm आपका इधर हो गया, तो सेम आपको बॉटम में आपको ये साइड बॉटम में ये टॉप लाइन हो गया, तो सेम आपको बॉटम में आपको ये साइड मार्किंग कर लेना है। ऐसे ही आपको मार्किंग करना। मैं एक एक मार्किंग करके आपको डिटेल में बता रहा हूँ ताकि जो भी डाउट है वो आपका क्लियर हो जाएगा। 22 mm आपका ये हो गया, ठीक है, 22 mm ये हो गया। फिर अभी हम लोग टॉप में आ जाएंगे, लोग टॉप में आ गए, ये 22 mm मार्क किए, बॉटम में ये साइड मार्क किए, और ये सेकेंड वाला लाइन में आपका मिडल पीस में आपको 22 mm ये अंदर मार्किंग करना है, ठीक है। ये आपको अंदर इन साइड आपको मार्किंग करना है। तो अभी मैं इसको भी 22 mm मार्किंग कर लेता हूँ। मेन आपका अगर मार्किंग आपको किधर किधर करना है ये आप डिटेल में अगर समझ जाते हैं, ये 22 mm हो गया। अब देखिए ये बीच वाला मिडल पीस है, तो आपको मिडल पीस में ये इधर मार्क किए और ये इधर, तो इसका वाला तो हम लोग इधर मार्क किए बॉटम में, और इसका वाला भी आपको सेम इसको बाहर मार्क करना है, ठीक है, बाहर साइड ये वाला साइड में आपको 22 mm मार्किंग करना है। ये वाला साइड में आपको 22 mm ये वाला बॉटम में आपको मेन आपका यही होता है। और कैसे अभी हम लोग मार्किंग करने के बाद कैसे मार्किंग इसको करेंगे वो भी डिटेल में हम लोग सीखेंगे। ये हो गया बॉटम लाइन में ये साइड, और सेम आपको अभी ये टॉप में आ गए, तो टॉप में आने के बाद आपका ये साइड पीस है, तो साइड पीस में आपको सेम इसको भी बाहर मार्किंग करना है, ठीक है। ये वाला अंदर मार्क किए, ये वाला इधर से अंदर, ये वाला लाइन से साइड पीस से इधर बाहर मार्किंग करेंगे हम लोग। ये हो गया 22 mm ये हो गया। इसको बाहर मार्क किए तो आपको इसको अंदर मार्किंग करना है, ठीक है। इसको अंदर मार्किंग बॉटम में आपको अंदर में मार्किंग कर लेना है, डिफरेंस नहीं आएगा, ये मैं गारंटी देता हूँ। अभी ये मार्किंग हो गया, ये 22 mm मार्किंग करके लिए आपको मैं डिटेल में समझा देता हूँ ताकि देखिए ये साइड पीस में 22 mm ये साइड मार्किंग की तो सेम आपको बॉटम में ये साइड मार्किंग करना है, ठीक है। और ये मिडल पीस में बीच वाला में आपको इससे अंदर मार्किंग किए तो सेम आपको इसका बाहर ये वाला में 22 mm बॉटम में आपको मार्किंग करना है। तो ये वाला साइड पीस में आपको बाहर मार्किंग किए हैं तो आपको इसका अंदर बॉटम में अंदर मार्किंग 22 mm करना है। तो ऐसे ही आपको मार्किंग करना है। और मार्किंग करने के बाद आपको क्या, ये आपका टॉप लाइन हो गया, ये आपका साइड वाला हो गया, ये आपका बॉटम हो गया। तो आपको ये वाला टॉप लाइन से ये वाला साइड लाइन में एम एम इसमें मैचिंग करना है। सेम आपको इसमें भी ऐसे मैचिंग करना है और मैचिंग करके टेप से ऐसे आपको ये वाला में ऐसे मैचिंग साइड लाइन में मैचिंग करके और आपको मार्किंग करना है ऐसे ही। फर्स्ट सेम इसमें भी ये मिडल पीस में भी आपको ऐसे ही मैचिंग करके ये आपका मिडल पीस हो गया, ठीक है उधर, हाँ चलो। सेम आपको टॉप में ऐसे ही मार्किंग कर लेना है। टॉप में ऐसे मार्किंग करने का, ये आपका साइड वाला 22 mm ये साइड मारे तो आपको ये बॉटम में ये साइड मार्क किए, बाहर साइड ये मिडल पीस में आपको ये साइड मार्क किए तो ये बाहर साइड में ये साइड मार्किंग किए, ये मैं साइड पीस में आपको बाहर साइड तो ये आपका अंदर साइड। सेम आपको बॉटम में भी ऐसे ही आपको मार्किंग कर लेना है। मैं अभी मार्किंग कर लेता हूँ, उसके बाद आगे मैं आपको बताऊंगा कैसे कटिंग करना है। देख सकते हैं आप अभी ये मार्किंग होके तैयार हो गया। सेम आपको ऐसे ही मार्किंग कर लेना है। अभी मैं आपको ये बॉटम लाइन है, अभी मैं आपको टॉप लाइन दिखाऊंगा और ऐसे ही आपको राउंड मार्किंग मार्किंग करना है। ये 22 mm ये साइड मार्किंग किए, सेम बॉटम में आपको ये साइड मार्किंग किए, बाहर साइड सेम आपको ये मिडल पीस में आपको ये साइड मार्किंग किए तो ये बाहर साइड बॉटम में मार्किंग किए, सेम ये साइड पीस में आपको बाहर साइड मार्किंग किए तो ये अंदर में सेम ऐसे आप मार्किंग करके आपका एक एम एम का डिफरेंस नहीं आएगा। ऐसे आप मार्किंग करके इन करके और इस पर सेंटर पंच मार लेना है और मार्किंग करके आपको सेम सेंटर से ही आपको कटिंग करना है। आप, आप कटिंग करेंगे तो ऑटोमेटिक आप मिलाएंगे तो किधर से मिलाना है, किधर से फिटिंग करना है, आप जब ऑटोमेटिक जॉब पे काम करेंगे तो आपको अनुभव आता जाएगा कि हमको इधर घुमा के इधर फिटिंग करेंगे तो आपका परफेक्ट आएगा। तो ऐसे ही आपको ये मार्किंग करके और ऐसे ही आपको ये सब फ्लो करना है। और दोस्त प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए। मिलते।